Hello friends, welcome to my channel. आज हम साड़ी में से लॉन्ग गाउन की कटिंग करेंगे जो बहुत ट्रेंडिंग में चल रही है। तो ये हमारी साड़ी है और ये मैंने तीन मीटर अस्तर लिया है। तो ठीक है, पहले हम चोली की पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, पहले इस तरीके से फोल्ड किया है मैंने, फिर इसे इस तरीके से फोल्ड किया है। अब हमारा जो लेंथ है चोली की पंद्रह, उसमें एक इंच मिलाएंगे सोलह है। शोल्डर मैंने लिया है साढ़े सात इंच, आर्मोल मैंने लिया है साढ़े सात इंच, चेस्ट हमारा है अड़तीस, उसका चौथा भाग होता है साढ़े नौ, और कमर हमारी है चौंतीस, उसका चौथा भाग होता है साढ़े आठ, और उसको इस तरीके से हम मिला लेंगे। अब देखिए यहाँ से मार्जिन लेंगे, दो इंच मार्जिन ले रही हूँ और उसको इस तरीके से मिला देंगे। अब यहाँ से डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे और आर्मोल का शेप दे देंगे। अब गले की चौड़ाई मैंने साढ़े तीन इंच ली है और यहाँ से हम सवा इंच जितना मार्जिन लेके डाउन कर लेंगे। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए हमारे अस्तर पर चोली की कटिंग हो चुकी है। अब हम साड़ी का कपड़ा लेंगे, उसे भी मैंने देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लिया है चार बार, और इसे ऊपर इस तरीके से रख लेंगे, रख कर इसे कटिंग कर लेंगे। ये देखिए मेरी चोली की कटिंग हो चुकी है। अब नीचे की घेर की कटिंग करते हैं। तो ये देखिए अस्तर है, इसे मैंने डबल फोल्ड करके रखा हुआ है। अब इस एक किनारे से इसे इस तरीके से हमें यहाँ पर फोल्ड कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। अब देखिए हमारे जो चोली थी ऊपर की, उसे लेना है, उसे एक इंच हटाकर एक इंच छोड़कर हमें इस तरीके से रख लेनी है और इसे ड्रॉ कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। अब देखिए हम ऊपर से इंची टेप से मापेंगे कि ये कितनी हमारी यहाँ तक निशान आ रहा है, तो उसी हिसाब से हमें राउंड शेप करते जाना है। ये देखिए, और इस तरीके से राउंड कर लेंगे। अब देखिए हमें यहाँ से लेंथ लेनी है। इसमें मैं हाफ में अस्तर डालूंगी, पूरा लॉन्ग में नहीं डालूंगी, इसीलिए जितना है उतना ही हम ले लेंगे। इस तरीके से हम सर्कल बना लेंगे। अब इसे हम कट कर लेते हैं। ये अस्तर में मैंने चोली की कटिंग, अस्तर में मैंने घेर की कटिंग कर ली है। अब हम देखिए साड़ी और इसे हम यहाँ पर देखिए इस तरीके से सिलाई करके अटैच कर लेंगे। आप देख सकते हैं। बाद में बरोबर रखकर इसे कट भी कर लेना। उसे सिलाई करके यहाँ पर हम अटैच कर लेंगे। ऊपर के राउंड शेप को भी हम कट कर लेते हैं। अब हम साड़ी पे घेर कटिंग करेंगे। तो साड़ी को भी मैंने डबल करके फोल्ड कर लिया है, ये देखिए इस तरीके से। अब इस कोने को हम इस कोने तक मिलाएंगे, जिस तरीके से हमने अस्तर में मिलाया था उस तरीके से।
ये देखिए, और जो हमने कटिंग किया था घेर अस्तर वाला, उसे इसके ऊपर इस तरीके से रख लेंगे। ये अस्तर जिसकी लंबाई अस्तर वाले घेर की लंबाई घुटने तक आएगा ये अस्तर हमारा। अब इसे हम कट कर लेते हैं। अब इसकी लेंथ जो है थी हमारी चौपन, उसमें से चोली का पंद्रह माइनस किया तो उसका बचा थर्टी नाइन। थर्टी नाइन में हमने वन इंच प्लस किया, यानी चालीस चालीस इसकी हम लंबाई लेंगे इस तरीके से राउंड में। आप वीडियो में देख सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से चालीस इंच हम लेंगे। एक सर्कल तैयार हो गया। अब इसे हम कट कर लेते हैं। ये देखिए हमारे नीचे का घेर ये वाला भी कट चुका है और यहाँ पर भी हम इसे सिलाई करके अटैच कर लेंगे। ये देखिए इस साइड से इसे हम सिलाई करके अटैच कर लेंगे। ये हमारा घेर कट चुका है। अब हम सिलाई करते हैं। तो पहले हम फ्रंट पार्ट को तैयार करते हैं। तो देखिए दोनों पार्ट को हम कट करके अलग कर लेते हैं पहले। अब एक पार्ट को लेते हैं। अब इसकी गले की चौड़ाई हमने साढ़े तीन इंच ली थी और गले की लंबाई मैंने छः इंच ली है। और एक बॉक्स बना लेंगे। इसमें मैंने इस तरीके से वी शेप बनाया है। अब देखिए इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे, हल्के हाथों से दबाएंगे। अब देखिए दूसरी तरफ हमारा निशान छप गया है। अब हम साड़ी का कपड़ा लेंगे, उसे सीधा रखेंगे इस तरीके से। इसके ऊपर हमें अस्तर को रख लेना है और पिन लगा के अटैच कर लेना है, जिससे सिलने में कोई दिक्कत ना हो। और जो हमने गला बनाया उस पर हम सिलाई कर लेंगे। अब ये स्लीवलेस है, इसलिए मैं आर्मोल पे भी सिलाई कर रही हूँ। आप चाहे तो स्लीव्स भी लगा सकते हैं। तो आर्मोल पे भी हम आधे इंच का मार्जिन लेकर सिलाई कर लेंगे। ये देखिए अब इसमें हम छोटे छोटे कट के निशान लगा लेंगे इस तरीके से। अब गले के गले की भी कटिंग कर लेते हैं हम। सिलाई की थोड़ी दूरी से हमें कटिंग करना है और गले पे हम छोटे छोटे कट के निशान लगा लेंगे।
अब इसे हम सीधा कर लेते हैं और इसके गले पर, आर्मोल पर और सब पर हम पूरा सिलाई करके अटैच कर लेंगे। गले पे, आर्मोल की किनारी पे सब जगह पे हम सिलाई करके अटैच कर लेंगे और अस्तर को साड़ी के कपड़े से भी अटैच कर लेंगे। ये देखिए मैंने अटैच कर लिया है और मैंने गले पर इस तरीके से पाइपिंग, गले पे इस तरीके से मैंने लेस लगा लिया, आप वीडियो में देख सकते हैं। अब हम बैक पार्ट तैयार करेंगे। तो देखिए जैसे हमने फ्रंट पार्ट में किया था, ये राउंड शेप पे मैं गले पे सिलाई कर ली है, आर्मोल पे भी सिलाई कर ली है। अब हम गले को कट कर लेंगे और छोटे छोटे कट के निशान लगा लेंगे। आर्मोल पे भी कट के निशान लगा लेंगे। इसे भी हम सीधा नहीं करेंगे, पहले हम शोल्डर जॉइंट करेंगे। फ्रंट पार्ट को लेंगे, इसके बीच में से इस तरीके से रखेंगे, आप वीडियो में देख सकते हैं, और शोल्डर पर डबल सिलाई कर लेंगे। सेम दूसरी तरह तरफ भी हमें इसी तरीके से शोल्डर को अटैच करना है। अब देखिए इसे सीधा कर लेंगे इस तरीके से, कितनी फिनिशिंग से देखिए हमारा शोल्डर अटैच हो चुका है। ये देखिए अब हम आर्मोल पे सिलाई करेंगे और गले पर किनारे पे सिलाई करेंगे और सिलाई करके सारा अटैच कर लेंगे हम। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, जिससे मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, आप लाइक नहीं करते तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और आप ये कमेंट में बताइएगा मुझे आप लोग कहाँ से, मैं कहाँ कहाँ से मेरी वीडियो देख रहे हैं, तो मुझे पता चले कि आप लोग कहाँ से हैं। तो देखिए इस तरीके से पूरा हम सिलाई करके अटैच कर लेंगे, आप वीडियो में देख सकते हैं। ये वाला गाउन बहुत ही ट्रेंडिंग में चल रहा है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। ये देखिए इस तरीके से पूरा सिलाई करके अटैच कर लेना है हमें और जो एक्स्ट्रा हमारा साड़ी का कपड़ा है उसे कट कर लेंगे।
ये देखिए हमारा ऊपर का पार्ट तैयार हो चुका है। अब नीचे का पार्ट तैयार करेंगे हम। तो हमारा जो घेर है अस्तर वाला और साड़ी वाला उसे जॉइंट करेंगे। तो देखिए पहले साड़ी वाला घेर ले लिया है मैंने, उसके ऊपर मैंने अस्तर वाला घेर रख दिया है। ऊपर की तरफ से हम इसे सिलाई करके अटैच कर लेंगे। सेम इसी तरीके से दूसरे को भी हम अटैच कर लेंगे सिलाई करके। ये देखिए इस तरीके से। अब इसे हम सोली चोली में अटैच करेंगे। तो ये हमारा घेर है। अब देखिए चोली को हम इस तरीके से फोल्ड करके छोटा सा बीच में एक कट का निशान लगा लेंगे और इसमें भी हम इस तरीके से फोल्ड करके छोटा सा कट का निशान लगा लेंगे। अब भी सेंटर से इस तरीके से मापना है, निशान से निशान को मिलाकर, कि अगर हमारा छोटा बड़ा नहीं हो रहा हो इसीलिए। अब इसे हम सिलाई कर लेंगे आधा इंच का मार्जिन लेकर। सेम इसी तरह से हमें दूसरी चोली भी अटैच करनी है। ये देखिए इस तरीके से अटैच हो गया है हमारा। तो दूसरी साइड भी हमें अटैच कर लेना है। मैंने दोनों साइड अटैच कर लिया है। अब हम फिटिंग का निशान लगा लेंगे। तो देखिए <clears throat> तो दो इंच हमने जो मार्जिन लिया था उसी तरीके से, तो ये दो इंच पे हम निशान लगा लेंगे इस तरीके से और इस निशान से इस तरीके से लकीर कर लेंगे और उसको इस तरीके से यहाँ से लकीर कर लेंगे। यहाँ से भी दो इंच मार्जिन लेंगे, नीचे से भी दो इंच मार्जिन लेंगे और नीचे से इसे इस तरीके से सिलाई करना है। जो हमने चौक का निशान लगाया उसी पर हमें सिलाई कर लेनी है। सेम दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से सिलाई करनी है। ये देखिए अच्छे से कपड़े को रखकर हमें सिलाई करनी है। अब देखिए यहाँ से हमें क्या करना है, पहले साड़ी के दो दोनों पार्ट को ले लेना है और अस्तर वाले दोनों पार्ट को छोड़ देंगे हम और साड़ी वाले पार्ट पर हम सीधी सिलाई कर लेंगे। ये देखिए साड़ी के नीचे से कर ली है मैंने सिलाई। अब अस्तर को किस तरीके से अटैच करना है, इस तरीके से रखना है, आप वीडियो में देखना। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर हमने साड़ी वाली सिलाई और इसका इसको इस तरीके से फोल्ड करना है और इसे सीधी सिलाई करके अटैच कर लेना कर लेना है। सेम इसी तरीके से दूसरी साइड भी हमें सिलाई कर लेनी है और नीचे हमें फोल्ड करना है या पीको कर लेना आप।
ये देखिए हमारा फाइनल लुक। आई होप आपको सब समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। नीचे की तरफ मैंने देखिए पीको किया हुआ है, आप चाहे तो सिलाई कर सकते फोल्ड करके। Thank you watching my video.